हाँ जी, वेलकम बैक गाइस। जब भी आप गूगल पे जाते हैं और कुछ इस टाइप की जो क्वेरीज है वो करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर किया हुआ है आईआईटी कोचिंग नियर मी, तो आप देखते हैं आपको बहुत सारे जो रिजल्ट्स हैं वो दिखाई देते हैं, बहुत सारे बिजनेसेस की लिस्टिंग दिखाई देती है जो कि बेसिकली जनरेट हो रही है google my business से या गूगल बिजनेस प्रोफाइल से। तो किस तरीके से गूगल बिजनेस प्रोफाइल के ऊपर अकाउंट बनाया जाता है, किस तरीके से उसका वेरिफिकेशन होता है और किस तरीके से उसको फर्दर जो है वो मैनेज किया जाता है, इन सभी चीजों को समझने की कोशिश करेंगे हम लोग आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में। गाइज ये वाली लिस्टिंग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है हर उस बिजनेस के लिए जो लोकली ऑपरेट करता है, जैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हो गई, जैसे रेस्टोरेंट्स हो गए, योगा क्लासेस हो गई, इस टाइप के जो बिजनेसेस हैं उनके लिए ये लिस्टिंग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर आप मोबाइल से इस लिस्टिंग को देख रहे होते हैं और डायरेक्शन पे क्लिक करते हैं तो सीधे-सीधे आप मैप्स के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाते हैं और फिर वहां पर जो भी एड्रेस इस google my business profile के थ्रू जो मेंशन किया गया होता है उस एड्रेस का एक तरीके से मैप जो है वो ओपन हो जाता है गूगल मैप्स के अंदर। आप इसको सेव कर सकते हैं, मोबाइल के ऊपर है, देन आप कॉल करेंगे तो सीधे डायलर के थ्रू जो है वो कनेक्ट हो जाएगा। तो एज अ बिजनेस ओनर आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है, बहुत सारा फुटफॉल आप इंक्रीज कर सकते हैं, बहुत सारे कॉल्स आप इंक्रीज कर सकते हैं और वो भी सब कुछ एब्सोल्युटली फ्री, क्योंकि ये जो है ना ये गूगल की बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री सर्विस है। सो, किस तरीके से एक बिजनेस ओनर अपनी google my business की प्रोफाइल बना सकता है उसको हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। सो, अगर मैं आ जाऊं यहाँ पर google my business profile के ऊपर, आपको सिंपली गूगल के ऊपर डालना है गूगल बिजनेस प्रोफाइल और यहाँ पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अब इस पे प्रोफाइल बनाने के लिए आपकी कोई एक गूगल आईडी है जिसको आप जीमेल आईडी बोलते हैं, वो आपके पास होनी चाहिए। Stand out on Google with a free business profile, यहाँ पर मैनेज नाउ के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको क्रिएट करने को दे देगा नई प्रोफाइल को, राइट। सो ये इनका होम पेज है, प्रॉपरली इन्होंने सारी चीजें मेंशन की हुई, क्या क्या चीजें आप डाल सकते हैं, किस तरीके से आप इसको मैनेज कर सकते हैं। आपको सिंपली आना है मैनेज नाउ के ऊपर और आपको अपनी जो प्रोफाइल है वो क्रिएट करनी है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं start building your business profile. So मैं अपने बिजनेस का नाम रखता हूँ, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे A B C X Y Z, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ट्यूशन सेंटर। ये मैंने केवल एक रैंडम सा जो नेम है वो दिया हुआ है यहाँ पर। अब एक ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर इस नाम से पहले से कोई बिजनेस जो है वो एग्जिस्ट करता है तो ये आपको सजेशन दे देगा कि हाँ भाई बहुत सारे बिजनेसेस जो पहले से एग्जिस्ट करते हैं वो हैं, अगर आपको उनका एक्सेस चाहिए तो वो एक्सेस भी आप एक तरीके से क्लेम कर सकते हैं। अगर आप पहली बार अपने बिजनेस को रजिस्टर करने जा रहे हैं और वो google my business के ऊपर पहले से नहीं है तो आपको अपने बिजनेस का जो नेम है वो यहाँ पर मेंशन करना है। मेक श्योर करें कि प्रॉपर जो नेम है वो आप मेंशन करें और उसके बाद आपको अपने बिजनेस की कैटेगरी जो है वो डालनी है। सो, जैसे मैं यहाँ पर ट्यूशन की बात कर रहा हूँ तो मैं अगर यहाँ पर कोचिंग सेंटर जो है वो टाइप करने की कोशिश करूंगा तो आप देखोगे मुझे बहुत स्पेसिफिक जो है वो चीजें दिख रही हैं, जैसे लाइफ कोच दिख रहा है। ऐसा नहीं कि एक जनरल कैटेगरी दे दी गई है कोचिंग सेंटर के पॉइंट ऑफ व्यू से, इन्होंने स्पेसिफिक भी कर रखा है। अब आपको मेक श्योर करना है कि जो कैटेगरी आपके बिजनेस के सबसे क्लोजेस्ट हो उसी कैटेगरी को आपको सेलेक्ट करना है। जैसे अगर आपका कोई रेस्टोरेंट है तो रेस्टोरेंट ना सेलेक्ट करके अगर आपका वेज रेस्टोरेंट है तो अगर आप वेज रेस्टोरेंट सेलेक्ट करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। या अगर आपका नॉन वेज रेस्टोरेंट है तो अगर आप उसको नॉन वेज रेस्टोरेंट जो है वो सेलेक्ट करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि ये जो बिजनेस कैटेगरी होती है ना, इसी के थ्रू गूगल कोशिश करता है कि आपकी प्रोफाइल को रैंकिंग प्रोवाइड कर सके। तो जब आप google my business profile के ऑप्टिमाइजेशन की बात करेंगे, SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से, रैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, उस वक्त ये बिजनेस कैटेगरी बहुत ही ज़्यादा मायने रखती है और ये आपके बिजनेस की प्राइमरी कैटेगरी है। तो कोशिश करें कि आप अपने बिजनेस की प्राइमरी कैटेगरी में सबसे जो क्लोजेस्ट या सबसे जो रिलेवेंट कैटेगरी होती है उसी को आप मेंशन करें। तो एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैंने यहाँ पर कोचिंग मेंशन किया हुआ है तो I can select different options over here. Let's say अगर बैंकिंग एंट्रेंस एग्जाम्स से रिलेटेड हमारी कोचिंग है तो उसको हम सेलेक्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पर मैं केवल कोचिंग सेंटर जो है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट करेंगे। Do you want to add a location customers can visit? Absolutely, तभी आपकी मैप के ऊपर लिस्टिंग होगी लाइक अ स्टोर और ऑफिस। यस पे हम लोग क्लिक करेंगे, नेक्स्ट के ऊपर हम लोग आ जाएंगे। यहाँ पर एंटर योर बिजनेस एड्रेस और प्रॉपरली आपको जो आपका एड्रेस है वो एंटर करना। मैं यहाँ पर रैंडम से चीजें मेंशन कर रहा हूँ, आप जो बिजनेस का नेम था और सारी जो डिटेल्स है वो आपको परफेक्टली जो है वो मेंशन करनी, बिकॉज वहीं से फिर आपकी जो बिजनेस की प्रोफाइल है उसका वेरिफिकेशन होगा। सो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ जैसे ABC road Lucknow, and यहाँ पर मैं सिटी भी डाल दूंगा लखनऊ, पिन कोड भी मैं कुछ रैंडम सा मेंशन कर देता हूँ, state we will put Uttar Pradesh and then we will click on next. तो ये मैंने एड्रेस यहाँ पर डाल दिया। तो अब देखिए ये मुझे सजेस्ट कर रहा है कि इस नाम से पहले भी बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं, तो ऐसा तो नहीं इनमें से कोई आपका इंस्टीट्यूट है जिसको आप नेक्स्ट करके फिर फर्दर क्लेम कर सकते हैं, बट नहीं, हमारा ये कोई इंस्टीट्यूट नहीं है। What we want is we want to start fresh, तो हम नन ऑफ दीज के ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। अब ये थोड़ी सी हमसे प्रिसाइज जो है वो लोकेशन मांगता है, यहाँ पर जो आपने एड्रेस मेंशन किया है उसके हिसाब से पिक करने की कोशिश करता है, या आपकी जो लोकेशन होती है उसके हिसाब से पिक करने की कोशिश करता है। But what you can do is आप बहुत स्पेसिफिक अगर चाहें तो जूम इन जूम आउट करके आप बहुत स्पेसिफिक अपनी जो लोकेशन है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं भी यहाँ पर एक रैंडम सी लोकेशन सेलेक्ट कर दे रहा हूँ, बट आपको बहुत ही स्पेसिफिक तरीके से सेलेक्ट करनी है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो डू यू प्रोवाइड डिलीवरीज और home and office visits, so if you visit और डिलीवर टू योर कस्टमर्स, अगर आपका कोई बिजनेस ऐसा है जहां पर आप कस्टमर तक जाते हैं, इन दैट केस आप इसको यस करेंगे। हमारे सिनेरियो में अगर नो है तो we will say no, right. And then आपको यहाँ पर जो अपना फोन नंबर है वो मेंशन करना है और आपकी जो वेबसाइट है वो मेंशन करनी है। अगर आपके पास वेबसाइट नहीं है तो आप एक वेबसाइट बना लें, रिकमेंडेड है। जब भी आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर जाते हैं तो website is one of the most important thing, तो वो आप बना लें। और अगर आप वहां पर नहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो sites dot google dot com के ऊपर भी जाकर आप बहुत ही सिंपल सी एक बेसिक सी वेबसाइट जो है वो बना सकते हैं। उसके बाद जो आपका फ़ोन नंबर है वो आप मेंशन कर दें। यहाँ पर मैं ये चीज़ें मेंशन नहीं कर रहा हूँ, उसके बाद आप इसको स्किप कर दें, बट आप इन चीज़ों को मेंशन करने के बाद जो है वो नेक्स्ट करेंगे। Get updates about your business, आपकी इस ईमेल के ऊपर अपडेट्स आती रहेंगी, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, अपडेट्स को आप यस करते हैं, उससे बहुत सारी चीज़ें आपको जो है वो पता चलती रहती है in the form of alerts and notification. So now जो प्रोफाइल के ऊपर बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट इन्फॉर्मेशन होती है जो कि आप यहाँ पर देख रहे थे, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रोफाइल के ऊपर मेंशन होती है, तो उससे रिलेटेड ये आपसे चीज़ें मांगता है। बट मैं अभी के लिए इसको स्किप कर देता हूँ क्योंकि मुझे बाद में ये सारी जो चीज़ें हैं वो सेट करनी है, तो मैं इसको स्किप कर दूंगा। जो आपका बिजनेस डिस्क्रिप्शन है उसको आपको प्रॉपरली यहाँ मेंशन करना है कि आपका बिजनेस जो है वो क्या सर्विसेज ऑफर करता है। मैं इसको भी यहाँ पर स्किप कर देता हूँ, बट आपको ये मेंशन करना है। आपकी जो फोटोज हैं, जो आपके बिजनेस से रिलेटेड फोटोज हैं, आपके इंटीरियर की, एक्सटीरियर की, सर्विसेज की, वो सारी की सारी फोटोज आप यहाँ पर मेंशन करते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स भी इन्होंने दिए हुए हैं कि किस टाइप से आप फोटोज को सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं इस पार्ट को भी स्किप कर दे रहा हूँ, राइट। एंड then ये हमसे बोल रहा है कि आप अपने बिजनेस को एडवर्टाइज भी कर सकते हैं, मतलब Google Ads के बारे में बोल रहा है, हमें उसे भी स्किप कर देना है for now. And now your edits will be visible once you are verified. तो तब तक आपकी प्रोफाइल नहीं दिखाई देगी जब तक वो प्रोफाइल वेरीफाई नहीं होगी। अगर मैं इसको कंटिन्यू करता हूं और यहां पर आ जाता हूं वापस, सो नाउ जो हम लोगों ने सारी चीजें सेटअप करी हैं उसकी वजह से अभी आप देख सकते हो कि इस टाइप से अब आपको इंटरफेस जो है वो दिखाई दे रहा है। तो अब जब कभी भी आप अपनी Google my business profile के अंदर कोई चेंजेस करना चाहेंगे तो बेसिकली आपको इसी टाइप का डैशबोर्ड जो है वो दिखाई देगा और यहीं से आप सारी चीजें जो है वो कर सकते हैं। जैसे आप अपनी प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं। अगर मैं एडिट प्रोफाइल के ऊपर जाऊं तो आप देख सकते हैं अबाउट योर बिजनेस, बिजनेस का नेम, बिजनेस की कैटेगरी, और यहाँ पर आप और भी ज़्यादा जो एडिशनल सेकेंडरी कैटेगरीज हैं उनको आप ऐड कर सकते हैं। तो कैटेगरीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं आपकी प्रोफाइल को एक मीनिंग देने के लिए। बिजनेस का डिस्क्रिप्शन, उसकी ओपनिंग डेट, ये सारी चीज़ें आपको जेन्युइन तरीके से जो है वो सारी चीज़ें आपको मेंशन करनी है। किस टाइम पे आप काम करते हैं, क्या सर्विसेज आप प्रोवाइड करते हैं, एमिनिटीज़ क्या है, everything you have to mention very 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 properly, right. तो उसके बाद अगर आपको रिव्यूज़ का रिप्लाई करना है वो सारी चीज़ें करेंगे आप यहाँ से। जो लोग आपको मैसेजेस भेजते हैं आपकी Google my business profile के ऊपर उसको यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। आप अपने फोटोज ऐड कर सकते हैं, आप एनालिटिक्स जो है वो देख सकते हैं। अगर आप एडवर्टाइज के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपको Google Ads के ऊपर रिडायरेक्ट कर देगा, वहां से फिर आप पेड एड्स जो है वो रन कर सकते हैं। आप अपने प्रोडक्ट्स बना सकते हैं, आप अपनी सर्विसेज यहाँ पर बना सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं, आप अपनी बुकिंग्स को मेंशन कर सकते हैं, क्वेश्चन आंसर्स डाल सकते हैं, फैक्ट टाइप के आप अपनी अपडेट ऐड कर सकते हैं रेगुलर बेसिस पे। अगर आपको कुछ पोस्ट या अपने बिजनेस की कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देनी है तो वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। आप एक लिंक बना सकते हैं so that you can ask people to review you, right. अभी यहाँ पर अगर आप देख रहे हो तो ये आपको एक बिजनेस प्रोफाइल जो है वो वेरीफाइड दिखाई दे रहा है, पर जब आप नई प्रोफाइल बनाएंगे तो वो आपको वेरीफाइड नहीं दिखाएगा, वो यहाँ पर आपको कुछ एरर टाइप का देगा एक, तो यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन टाइप का भी दे सकता है कि आपको आपकी जो बिजनेस प्रोफाइल है उसको वेरीफाई करना है। कुछ टाइम के बाद हो सकता है ये इस बिजनेस प्रोफाइल को भी वेरीफाई करने का जो ऑप्शन है वो दे कि आपको अब इस प्रोफाइल को वेरीफाई करने की जरूरत है, ठीक है। सो नाउ जब आप प्रोफाइल वगैरह बना लेंगे तो आपको जो है ना वो वेरिफिकेशन के लिए भी जो है वो कुछ इन्फॉर्मेशन सबमिट करनी पड़ेगी, तभी आपकी जो Google my business की प्रोफाइल है वो वेरीफाई होगी और फर्दर जो आप उसमें चेंजेस हैं वो कर पाएंगे। तो उसके लिए मैं आपको ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन दिखा देता हूँ, वरना आपको यहाँ पर ही नोटिफिकेशन दिख जाएगा कि आपको जो है वो वेरीफाई करना है। वैसे there are different different ways to verify your Google my business profile, but अगर मैं स्टैंडर्ड वेरिफिकेशन मेथड्स की बात करूं तो फोन और टेक्स्ट एक वेरिफिकेशन मेथड है, ईमेल एक वेरिफिकेशन मेथड है, और उसके अलावा वीडियो रिकॉर्डिंग एक वेरिफिकेशन मेथड है जो अभी बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, right. So you have to create a video, एक दो मिनट से कम का आपको एक वीडियो क्रिएट करना होता है जहां पर आपकी जो बिजनेस प्रेमिसेस है या जो आपकी लोकेशन है वहां की जो है एक वीडियो आपको बनानी होती है और उस वीडियो को फिर आपको अपलोड करना होता है। विद इन सेवन डेज आपका जो बिजनेस है मोस्टली वो वेरीफाई हो जाता है। तो आपको क्या करना है वीडियो के अंदर, that you can see over here, आपकी करंट लोकेशन, बिजनेस या इक्विपमेंट्स ये आपको दिखाने हैं, प्रूफ ऑफ मैनेजमेंट ये दिखाना है, to show that you are an authorised to represent your business, capture your access to employee only items और areas, example include a cash register, kitchen, store room और non sensitive business documents. You can also use your keys to open your facility, तो मतलब शॉप खोलते हुए या दिखा सकते हो, so that you can prove कि हाँ भाई ये मेरा ही जो बिजनेस है वो है। तो प्रूफ ऑफ मैनेजमेंट आपको दिखाना होता है, बिजनेस या इक्विपमेंट्स आपको दिखाना होता है, जो भी आपका एस्टैब्लिशमेंट है वो, और आपको करंट लोकेशन, मतलब थोड़ा सा अगर आपकी शॉप वगैरह है तो उसके आगे की जो लोकेशन है वो दिखा सकते हैं, शॉप किस तरीके से एस्टैब्लिश्ड है वो दिखा सकते हैं। तो this you can do, right. So जब आप वेरिफिकेशन करने जाएंगे वीडियो वेरिफिकेशन, तो वो आपको एक क्यूआर कोड देगा, उस क्यूआर कोड को आप मोबाइल से स्कैन करेंगे और उसके बाद आप अपना जो वीडियो है उसको प्रॉपरली रिकॉर्ड कर लेंगे। So this is how it works. और अगर आप देखें यहाँ पर तो after you upload your video we review it. Reviews can take up to 5 business days. If you are verified, you get a notification. If the video method doesn't work, then again click verified button shows up. You can try a different verification option, right? And after that आप अपना जो वीडियो है उसको डिलीट कर सकते हैं। Go to your business profile, यहाँ पर आपको क्लिक करना है वीडियो डिलीट करने के लिए, और यहाँ पर आपको एडवांस सेटिंग्स करके एक ऑप्शन दिखेगा और वहां से फिर आप अपनी जो वीडियोस हैं उनको डिलीट कर सकते हैं। एंड इन केस अगर आपको वेरिफिकेशन मेथड में कोई प्रॉब्लम आ रही है, you can contact their support team. यहाँ पर उसका प्रॉपर ऑप्शन दिया हुआ है, आप सपोर्ट टीम से जो है वो बात कर सकते हैं यहाँ पर properly, and you can contact to them, right. अब यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज लिखी हुई है, verification methods are automatically determined and can't be changed. If you choose to contact our support team, we will try to verify your business based on the information provided. We may suggest a live video call to confirm your place of work, tools and proof of management. So at the end of the day, your profile will only become active, या आप उसके ऊपर एग्जैक्टली काम कर पाएंगे जब ये वेरीफाइड हो जाएगी। तो वहां पर ही चैलेंजेस लोगों को आता है, बट आपको अगर बहुत सारी चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं और चीज़ें स्मूथ नहीं इन दैट पर्टिकुलर केस, आप सीधे सपोर्ट को बात करके वेरिफिकेशन मेथड जो है वो आप अपना फैसिलिटेट करा सकते हैं। बट आप कोशिश करें कि आपकी प्रोफाइल जो है वो आप सबसे पहले जो है वो वेरीफाई करा लें। दोस्तों आशा करता हूँ एक बेसिक सा वीडियो था, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.